हाजी यूनुस के काफिले पर जानलेवा हमला ताबर तोर फाइरिंग में कई लोग जक्मी बुलंद शहर के ब्लॉग प्रमुक हाजी यूनुस पर आज एक जानलेवा हमला हुआ है इस हमले में कई लोग घायल हुए है और एक व्यक्ति की मृत्यू की भी चर्चा है लेकिन अभी मृत्यू की पुष्टी नहीं हो सकी है बुलंद शहर के पूर्व विधायक स्वर्गिया हाजी अलीन के भाई और ब्लॉग प्रमुक हाजी यूनुस पर आज एक जानलेवा हमला हुआ है एक विवाह समारों से लोटते वक्त बदमाशों ने हाजी यूनुस के काफिले पर जानलेवा हमला कर दिया इस हमले में कम से कम 50 राउंड फाइरिंग की बात कहीं जा रही है इस जानलेवा हमले में कई लोग घायल हुए है इस जानलेवा हमले में खालद नाम के एक व्यक्ति की मृत्यू की भी खबर है लेकिन अभी इसकी पुष्टी नहीं हुई है खालद नाम का ये व्यक्ति पहले हाजी अलीन के साथ रहता था लेकिन उनकी मृत्यू के उपरान थे हाजी यूनुस के साथ रहने लगा था। अगले साल चुनाव होने के कारण नेताओं के दोरे बढ़ गए हैं। हाजी यूनुस एक विवाह समारों से लोट रहे थे। तब ही उनके काफिले पर पहले से घात लगाए बदमाशों ने हमल कर दिया। जिसमें कई लोगों को गोलिया लगी हैं और गाडिया भी क्षतिग्रस्थ हुई हैं। गाडियों पर गोलियों के निशान साफ देखे जा सकते हैं। गोलिया लगजरी गाडियों के शीशे तोड़कर काफिले में बैठी कई लोगों को लगी। घटना की सूच समर्थक चिकित साल्य पर एक जुठ होने लगे. देखते देखते अस्पताल पर समर्थकों और लोगों का हुझूम लग गया. थोड़ी ही देर में कई थानों की कुलिस चिकित साल्य पर एक त्रत हो गई. पुलिस ने बदमाशों की तलाश में कई चीमे लगा दी हैं. खबर लिखे जाने तक घटना और उसमें समलित बदमाशों का कोई सुराग नहीं मिल सका है कि यहारी कि यहार किरे लिए यह संसान कि अ कृस्पी गुरी लगी है हुआ हाय है है हायUP कि अ अ ओबिर टा है हुआ हrisのは कर दर शिक से जैना अ ने बढ़ बिदा दो, ने बढ़ा गत्मर बढ़ाने से लेकर बेज़ा सब्सक्राइब दोस्तों इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर जरूर प्रेस कीजिए